एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं निपुण लक्ष्य ऐप को रीड एलोंग ऐप से जोड़ने का सही तरीका क्या है। बहुत सारे हमारे साथी ऐसे हैं जिन्होंने निपुण लक्ष्य ऐप को रीड एलोंग ऐप से तो जोड़ रखा है, लेकिन उनका तरीका सही नहीं है। मैं इस वीडियो में आपको बिल्कुल सही तरीका बताने वाला हूँ कैसे हम उन दोनों ऐप्स को जोड़ते हैं, कितनी बार हम पार्टनर कोड एंटर करते हैं और कहाँ हमें पैटर्न पार्टनर कोड एंटर करना है। तो निपुण लक्ष्य ऐप और रीड एलोंग ऐप को जोड़ने के लिए सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि आपके मोबाइल में दोनों ही ऐप्स का डाउनलोड होना ज़रूरी है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे कि इसी प्रकार की वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलते रहें। तो सबसे पहले हम आपको रीड एलोंग ऐप को डाउनलोड करने का सही तरीका बताते हैं और उसमें कैसे हम पार्टनर कोड एंटर करते हैं, क्योंकि जब हम उसको डाउनलोड करेंगे तो डाउनलोड करने के बाद उसमें पार्टनर कोड हमें एंटर करना होता है। यहाँ पर हम रीड एलोंग ऐप को डाउनलोड करने के लिए प्ले स्टोर में चले गए हैं और मैंने यहाँ पर टाइप कर दिया है रीड एलोंग ऐप। जैसे ही हम रीड एलोंग ऐप को डाउनलोड करने के लिए सर्च करते हैं तो ये धीरे धीरे जो है इस तरह से डाउनलोड होना शुरू हो जाता है और जब पूरी तरह से डाउनलोड हो जाएगा तो हम देखेंगे कि सबसे नीचे की ओर हमारा ओपन का ऑप्शन भी यहाँ पर मिलेगा और वहाँ से हम इसे ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद जो हमारे सामने पेज आएगा तो वहाँ से हमारा जो रीड एलोंग ऐप है उस पर हमें सही तरीके से काम करना है, क्योंकि वहीं पर हमें ये देखना है कि कैसे हम पार्टनर कोड को एंटर करते हैं और कहाँ हमें पार्टनर कोड एंटर करना है और कौन सा पार्टनर कोड हमें पहले एंटर करना है। तो ये ओपन का ऑप्शन हमारे सामने आ गया है। देखिए यहाँ सबसे नीचे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक बार क्लिक करके हम इसे ओपन कर लेते हैं। जैसे ही हम इसे ओपन करते हैं तो ओपन करने के बाद कुछ ऐसा पेज हमारे सामने आ जाता है। इसमें आप देख सकते हैं कि नीचे एक गर्ल आपको मिलेगी, वो कुछ बोलती है और बोलने के बाद देखिए यहाँ पर जो सबसे ऊपर का ऑप्शन हमारा है हिंदी और इंग्लिश, इसे यहाँ पर हम क्लिक करके सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पर हमें लैंग्वेज लैंग्वेज को सेलेक्ट करना है तो लैंग्वेज को हमने यहाँ से सेलेक्ट कर लिया है और ग्रीन एरो पर क्लिक करके हम आगे बढ़ गए हैं। यहाँ पर एक सेंटेंस है जिसे हमें पढ़ना है। पहले हमें गर्ल पर क्लिक करना है और फिर हम इसे तेज़ आवाज़ में बोलते हैं, learn to read with me, learn to read with me. जैसे हम यहाँ पर इसे बोल देते हैं तो ये जो इसका कलर है वो ब्लू कलर में चेंज हो जाता है। तो यहाँ से जब हम इसे तेज़ आवाज़ में पढ़ देते हैं तो यहाँ से जो गर्ल है उसी के बराबर में आपको एक ग्रीन कलर का एरो मिलता है, इस पर क्लिक करके हम आगे चले जाते हैं। यहाँ पर देखिए जो मेन वर्क है हमारा यहाँ से शुरू होता है, जो आप लेफ्ट साइड में सबसे ऊपर थ्री लाइंस यहाँ पर देख रहे होंगे। ये थ्री लाइंस देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर ये थ्री लाइंस आप देख रहे हैं, इन्हीं थ्री लाइंस पर एक बार हमें क्लिक करना है। यहाँ से हमें पार्टनर कोड एंटर करने के लिए ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ पर मैंने एक बार यह क्लिक कर दिया है। देखिए यहाँ पर मैं आपको इसको क्लिक करके दिखा देता हूँ। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आप देखेंगे कि नीचे यहाँ पर एक आपको पार्टनर कोड का ऑप्शन मिलता है। तो इस पार्टनर कोड पर एक बार और हम क्लिक करते हैं और जब हम इस पर क्लिक कर देते हैं तो पार्टनर कोड पर क्लिक करने के बाद ऐसा ऑप्शन हमारे सामने आ जाता है, पार्टनर जोड़ें। तो इस पार्टनर जोड़ें पर भी एक बार और हम क्लिक करते हैं। पार्टनर कोड जोड़ने पर जैसे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर कोड एंटर करने के लिए ऑप्शन आ जाता है। तो पहले हमें यहाँ पर जो भी अपने ब्लॉक का पार्टनर कोड है वो यहाँ पर हमें पहले एंटर करना है। जैसे मैं अपने ब्लॉक का पार्टनर कोड एंटर यहाँ पर कर देता हूँ चालीस दस सतासी पंद्रह। और इतना एंटर करने के बाद नीचे चेक करो का ऑप्शन है। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, ये ऊपर मैंने पार्टनर कोड एंटर कर दिया है और नीचे जो चेक करो वाला ऑप्शन है तो इस पर मैंने यहाँ पर आपको दिखा दिया है और इस पर मैं क्लिक करता हूँ। चेक करो पर जैसे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर C S F basic education department UP लिखा हुआ आ जाता है और नीचे रजिस्टर करने वाला ऑप्शन हमारे सामने आ जाता है। जो नीचे रजिस्टर करें वाला ऑप्शन है तो इस पर एक बार और हम क्लिक करते हैं तो ये हमारा जो पार्टनर कोड है ये रजिस्टर्ड हो जाएगा। तो इस तरह से हम एक पार्टनर कोड को एंटर कर लेंगे। जैसे ये नीचे आप देख रहे हैं रजिस्टर करें तो मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया है और क्लिक करते ही यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो पार्टनर कोड जोड़ने के लिए दूसरा ऑप्शन हमारा सामने आ जाता है। यहाँ पर हम पार्टनर कोड जोड़ें, ऊपर आप देख सकते हैं ये नीचे जो है C S F basic education department UP आ गया है और उसके ऊपर एक ऑप्शन आप और देख रहे होंगे, पार्टनर कोड जोड़ें। देखिए मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। इसके बाद हमें यहाँ पर क्लिक करना है। पार्टनर कोड जोड़ने पर जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करते हैं तो दोबारा से पार्टनर कोड जोड़ने के लिए यहाँ से ऑप्शन आ जाता है। तो एक बार हमने पार्टनर कोड जोड़ लिया है और दोबारा से हम यहाँ पर पार्टनर कोड जोड़ने के लिए क्लिक कर रहे हैं। तो पार्टनर कोड जोड़े पर एक बार और मैंने क्लिक कर दिया है। तो यहाँ पर दोबारा से हमें जो दूसरा पार्टनर कोड है वो एंटर करना है। दूसरा पार्टनर कोड है हमारा U P Prerna, U P P R E R N A. तो ये मैंने टाइप कर दिया है और नीचे जो चेक करो वाला ऑप्शन है आप देख सकते हैं यहाँ से चेक करो वाले ऑप्शन पर हम नीचे इस ऑप्शन पर एक बार हम क्लिक करते हैं। तो जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के बाद प्रेरणा लक्ष्य ऐप यहाँ पर आपको मिल जाएगा और नीचे जो रजिस्टर करने वाला ऑप्शन है उस पर एक बार क्लिक करके हम इसे रजिस्टर कर देते हैं। तो इस तरह से हमने दोनों ही पार्टनर कोड को यहाँ पर एंटर कर दिया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं C S F basic education department UP और प्रेरणा लक्ष्य ऐप दोनों ही यहाँ पर जो है हमारे एंटर हो गए हैं। तो इस तरह से अगर किसी साथी के दोनों ऐप्स दोनों ही जो पार्टनर कोड है यहाँ पर शो नहीं हो रहे हैं तो वो तरीका सही नहीं है। किसी भी साथी का अगर आपको चेक करना हो तो थ्री लाइन्स पर क्लिक करते हैं और नीचे जो पार्टनर कोड है उस पर एक बार हम क्लिक करते हैं। अगर हम पार्टनर कोड पर क्लिक करते हैं तो दोनों ही जो पार्टनर कोड है वो यहाँ पर आपको मिलेंगे। अगर ये दोनों पार्टनर कोड आपको नहीं मिले मिल रहे हैं तो ये समझेंगे कि वो तरीका सही नहीं है और सही तरीके से उसको नहीं जोड़ा गया है। तो इस तरह से आप जो भी रीड एलोंग ऐप है उसे डाउनलोड करके यहाँ पर पार्टनर कोड ज़रूर एंटर कर लें। अब हम दूसरा जो हमारा ऐप है जो प्रेरणा जो Nipun lakshay app है उसको डाउनलोड करने के लिए दोबारा से हम प्ले स्टोर में चले जाएंगे और डाउनलोड करने के लिए हम यहाँ पर nipun lakshay app यहाँ पर टाइप करते हैं। Nipun lakshay app जैसे हम इसे सर्च करते हैं तो ऐसा ऑप्शन हमारे सामने आता है। यहाँ पर इंस्टॉल करने के लिए हम क्लिक करते हैं और धीरे-धीरे जो है इंस्टॉल होना ये शुरू हो जाता है। जैसा कि हमने पहले Read along app को डाउनलोड किया था तो उसी तरह से हम Nipun lakshay app को डाउनलोड कर रहे हैं। और Nipun lakshay app को डाउनलोड करने के, के बाद नीचे आप देखते हैं कि जैसा कि हमारे ऑप्शन मिलता है ओपन करने के लिए, तो हम Nipun lakshay app को भी ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये डाउनलोड हो गया है और नीचे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ओपन का ऑप्शन भी आ गया है। तो इस ओपन पर एक बार और हम क्लिक करते हैं, इसे ओपन कर लेते हैं। और ओपन करने के बाद हम देखते हैं कि यहाँ पर जो हमारा Nipun lakshay app है तो वो ओपन हो गया है। और यहाँ पर जो एरो है उस पर हम क्लिक करके नीचे चले जाएंगे और मैं सहमत हूँ का बॉक्स यहाँ पर मिलता है, तो यहाँ पर एक बार हम क्लिक करते हैं और यहाँ पर राइट का साइन यहाँ पर मिलता है। जैसे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर एक सही का निशान आपको मिल जाएगा और नीचे एक ऑप्शन मिलता है आपको आगे बढ़ें, तो नीचे जो आगे बढ़े वाला ऑप्शन है तो इस पर एक बार क्लिक करके हम आगे बढ़ जाते हैं। तो मैंने यहाँ पर आगे बढ़े पर क्लिक कर दिया है। टिक करने के बाद, तो आगे बढ़े पर टिक करने के बाद हम देखते हैं कि यहाँ पर स्पॉट असेसमेंट हेतु सारे प्रश्न पे पहली बार डाउनलोड हो रहे हैं। इनमें से एक दो मिनट का समय लगेगा, कृपया प्रतीक्षा करें क्योंकि ये थोड़ा सा टाइम लेता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको एक मैसेज भी मिलेगा, इसमें एक दो मिनट का समय लगेगा, कृपया प्रतीक्षा करें। तो थोड़ा सा यहाँ पर हमको वेट करना होगा। जब ये हंड्रेड परसेंट डाउनलोड हो जाएगा तब हम आगे बढ़ेंगे। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर धीरे धीरे जो है डाउनलोड की जो परसेंटेज है वो धीरे धीरे बढ़ रही है, क्योंकि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर फिफ्टी सेवन के बाद लगभग जो है सिक्सटी तक पहुँच गया है और ये डाउनलोड होने वाला ही है। जब पूरी तरह से डाउनलोड हो जाएगा तो ये ओपन करेंगे और कैसे हमें आगे असेसमेंट करना है वो भी तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ। इस ऐप के द्वारा कौन-कौन इस ऐप को ऐप यूज़ कर सकते हैं, टीचर भी यूज़ कर सकते हैं और जो मेंटर्स हैं वो यूज़ कर सकते हैं और साथ ही साथ जो अभिभावक हैं वो भी इसे यूज़ कर सकते हैं। कैसे इसका यूज़ करेंगे तो वो मैं आगे बताने वाला हूँ। देखिए, मान लीजिए आप टीचर हैं तो जो यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिल रहे हैं शिक्षक, मेंटर और अभिभावक, तो जो सबसे पहला वाला ऑप्शन है हमारा शिक्षक वाला, तो उसी को हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पर आप एक ऑप्शन देखेंगे डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के लिए, तो यहाँ पर हम डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट करते हैं और नीचे जो ऑप्शन है यहाँ से हम ब्लॉक को सेलेक्ट करते हैं। तो जो भी आपका ज़िला है या जो भी आपका ब्लॉक है तो वहाँ पर हम यहाँ से इसे आसानी से सर्च कर सकते हैं। सर्च करने के बाद देखिए मैं यहाँ पर बिजनौर को सेलेक्ट कर रहा हूँ, तो यहाँ पर मैंने बिजनौर को सेलेक्ट कर लिया है और नीचे जो ब्लॉक है उसमें मैं जलीलपुर को सेलेक्ट कर रहा हूँ। तो ये जलीलपुर यहाँ पर आप देख सकते हैं।
तो इसी को मैं क्लिक करके यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो जब हम दोनों को सेलेक्ट कर लेंगे तो जो नीचे प्रोसीड का ऑप्शन दिया गया है तो उस प्रोसीड वाले ऑप्शन से हम आगे बढ़ जाएंगे। तो ये मैंने प्रोसीड प्रोसीड पर क्लिक कर दिया है और हम आगे बढ़ गए हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो भी ब्लॉक के असेसमेंट्स हैं वो आप यहाँ पर देख सकते हैं और नीचे जो ग्रेड वाइज है वो भी आप देख सकते हैं। और यहाँ पर न्यू असेसमेंट का ऑप्शन दिया गया है, तो न्यू असेसमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके हम आगे बढ़ेंगे और असेसमेंट को यहाँ से शुरू करेंगे। तो असेसमेंट को शुरू करने के लिए पहले हमें एक क्लास सेलेक्ट करनी होगी, एक सब्जेक्ट सेलेक्ट करना होगा और जो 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 नीचे दिया गया है नेक्स्ट, उस पर नेक्स्ट पर हम क्लिक करना होगा। तो मैंने यहाँ पर ग्रेड फर्स्ट हिंदी को सिलेक्ट कर लिया है और नेक्स्ट पर क्लिक कर दिया है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं जो दूसरा पेज ओपन हुआ है, इसमें हमें स्टूडेंट्स की जो संख्या है वो सेलेक्ट करनी है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि यहाँ से हम स्टूडेंट्स की जो संख्या है उसे सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर पाँच स्टूडेंट्स का हम असेसमेंट एक बार में कर सकते हैं। तो यहाँ पर पहले स्टूडेंट को हम यहाँ से सेलेक्ट कर रहे हैं और नीचे जो ऑप्शन दिए गए हैं उनमें से किसी एक को हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं और जो नीचे स्टार्ट बटन दिया गया है उस पर हम क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ से मैंने देखिए ये सेलेक्ट कर लिया है और इसको सेलेक्ट करने के बाद जो नीचे स्टार्ट दिया गया है उससे हमने क्लिक कर दिया है। तो यहाँ से जो आपको यस का ऑप्शन मिलता है तो यहाँ से यस वाले ऑप्शन पर चले जाएंगे और ये धीरे धीरे जो आकलन प्रश्न पत्र है वो लोड होना शुरू हो जाएगा और थोड़ी देर हम वेट करेंगे और वेट करने के बाद जो पेज है ओपन हो जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ आ गया है, चलिए शुरू करते हैं। नीचे स्टार्ट बटन दिया गया है, इस स्टार्ट पर एक बार और क्लिक करते हैं और यहाँ पर जो कक्षा एक को हमने सेलेक्ट किया था उसी के लेवल के यहाँ पर जो आपको प्रश्न मिल जाएंगे। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं, विद्यार्थी को नीचे दिए गए वाक्यों को पढ़ने के लिए बोलिए। यदि विद्यार्थी पाँच सेकंड से ज़्यादा किसी शब्द पर अटक जाए तो उसे अगले शब्द को पढ़ने के लिए बोलें। जैसे यहाँ पर एक शब्द दिया गया है, मेरा तोता मीठा आम खाया। तो अगर बच्चा पूरा शब्द ये सही तरीके से पढ़ देता है तो पूरा वाक्य गलत पढ़ा या कुछ नहीं पढ़ा या पूरा वाक्य सही पढ़ा, इनमें से एक हम सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए पूरा वाक्य सही पढ़ा, तो जो पूरा वाक्य सही पढ़ने वाला ऑप्शन है उस पर एक बार हम क्लिक करके यहाँ से देखिए मैं दिखा देता हूँ। तो यहाँ से इस पर मैंने एक बार क्लिक कर दिया है और क्लिक करने के बाद इसे हमने सेलेक्ट कर लिया है और नेक्स्ट पर चले गए हैं। यहाँ से मैंने पूरा वाक्य सही पढ़ा, इस पर एक बार क्लिक किया और क्लिक करने के बाद देखिए इस पर ये जो डार्क हो जाएगा और हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर चले जाएंगे। जैसे यहाँ पूरा वाक्य पढ़ा, पूरा वाक्य सही पढ़ा, पूरा वाक्य सही पढ़ा, ये सही मान लीजिए बच्चे ने पढ़ दिया है तो परिणाम देखने के लिए आगे बढ़ें, इस पर हम क्लिक करते हैं और जब हम इस पर क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो हमारे चारों प्रश्न हैं वो सही हो गए हैं बच्चे के। और इसके नीचे आप एक मैसेज देख सकते हैं कि बधाई हो, आपके बच्चे ने सही सभी जो प्रश्न हैं उनके उत्तर सही दे दिए हैं। तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि जो बच्चे ने क्वेश्चन हमने बच्चे से पूछे थे तो ये अगर बिल्कुल सही है तो यहाँ से हम देख सकते हैं। बधाई हो, आपके बालक बालिका ने कक्षा एक गणित भाषा के निपुण लक्ष्य को हासिल कर लिया है और नेक्स्ट पर क्लिक करके हम आगे बढ़ जाएंगे। मैंने नेक्स्ट पर क्लिक कर दिया है, आकलन समाप्त हो गया है। आकलन को हम सबमिट कर देते हैं। तो इस तरह से हम एक बार पूरी तरीके से आकलन बच्चे का हमने कर दिया है। दूसरे स्टूडेंट का आकलन करने के लिए हम स्टार्ट अनदर असेसमेंट के ऑप्शन पर चले जाएंगे। यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं स्टार्ट अनदर असेसमेंट। तो जिस तरह से हमने एक स्टूडेंट का असेसमेंट किया है उसी तरह से हम दोबारा से ग्रेड को सिलेक्ट करते हैं और सब्जेक्ट हिंदी को या जो भी सब्जेक्ट आप चाहें तो उसे सेलेक्ट करने के बाद स्टार्ट पर चले जाएंगे। स्टूडेंट को सेलेक्ट करते हैं, स्टार्ट पर चले जाएंगे, नीचे जो ऑप्शन दिए गए उनमें से सेलेक्ट करते हैं और ये धीरे धीरे इस तरह से हम असेसमेंट कर लेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।